नमस्कार आप देख रहें सम्रधिरी चनल और इस वक्त मैं हूँ आपके साथ असोपतिवारी कोरोना वाइरस जो की एक बहुत बड़ा संकट बंकर पुरे देश पे मड़ा रहा है देश की ही नहीं बलकि पुरे बीसों में सारी अर्थ व्योस्ता चर्मना आ गई है और सारे लोग अपने घरों में छिपे पड़े हैं लगडाउन का देश भारा सरकार ने तीन महीं तक बढ़ा दिया है इस बिकट प्रस्तिती में तमाम जितने भी समाजिक और जितने भी व्योसाईबर के लोग है सारे लोग तत्परता से उन तमाम लोगों को मदद करने के लिए सरकों पोद्रे हैं जो अपने घरों में इस लगडाउन की स्थिती में बंद पड़े हैं वैसे मजदूर जो की रोज कमाने खाने वाले लोग हैं ऐसे लोगों को मदद करने के लिए तमाम समाजिक संठन, तमाम बैसाइक संठन के लोग सड़कों पर आकर खड़े हुए हैं और करोना जोधा की तरह उन लोगों को मदद करने के लिए लगतार तक पर हैं। अपने जान का प्रवाह किये वेगा। इस वक्त हमारे साथ एक अच्छे शमाली करकरता एक अच्छे बेवशाई पट्टा से संकल प्रिवार के संस्थापक प्रवीन कुमार जुड़े हैं। आए जानते हैं ये क्या बताना चाहेंगे और इस भ्यानक जो संकट है इस कोरोना प्रिश्थिती में जहां कोरोना संकट लगातार मढ़रा रहा है देश की अर्थ ब्योस्ता चर्मरा गई है। इस बिकट प्रिश्थिती में जहां कोई किसी का मदद करने वाला नहीं है। आप जैसे समाजिक बुधी जिवी लोग और आप जैसे जो भी ब्योसाईक गड़ है वो लोग लगातार ततपर है कि उन्हों का मदद किया जाए। इस कठिन इस बिकट प्रिश्थिती में आप समाज के सामने आए आप इन लोग को मदद करने के लिए सामने आए इसके लिए दिल से आपको धन्यवार। सबसे पहले हम जानना चाहेंगे कि अभी जो इस सित बना हुआ है इस कुरोना का संकट में वहां की सरकार द्वारा क्या देखा किया गया किस तरह उन लोग की देखने नहीं की गई वो लोग भूख से तौप रहे थे और वो लोग पैदल ही भूख के चलते पैदल ही बिहार वापस आ गया इस बिकट प्रिश्थिती में हमें नहीं लगता है कि वो लोग बिहार से फिर वहां जाने का नाम लेंगे तो ऐसे गंभीर शमस्थाय जब उत्वन होगी तो बिहार में उन लोगों के लिए रोजगार का क्या स्रोत है क्या बताना चाहिए आपकों सरकार को क्या करना चाहिए नमस्कार सरव पर्थम मैं आपके चैनल के माध्यम से परोना की युद्धा को नमख करता हूँ जो इस जंग में आम जंग की सेवा मैं अपना महत्वपून ज्योगदान दे रहे हैं इस कोरोना रुपी महमारी से पूरा विश्व जंग लड़ रहा है अपना देश भी उसमें सामीर है हमारी पर्देश कि वैसे लोग वो मुश्की लोग से ज़्यादा सामना करना पड़ रहा है जो अपने पर्देश के साथ साथ अन पर्देशों में जाकर रुजगार करते थे अपने जीव को पार्जन चलाते थे हमारे सरकार के लिए भी उनको सो रोजगार और रोजगार देने के लिए सामने चुनोती खड़ी है लेकिन हमारे पर्देश में किसी के छेत्र में सो रोजगार और रोजगार के असीम संसाधन है हमारे उत्पागन, प्रसंसकरन और वीपनन के छेत्र में बहुत से लोगों को स्वरोजगार रोजगार दिया जा सकते जी जी बिल्गुल लेकिन आप भी किसानों को अपना उर्जा सुरोत मानते हैं इस बिकड़ प्रस्थिती में किसान की ये स्थिती है तो आप किसानों के बारे में क्या सुचे शंकर्प किशान क्लब के माध्यम से जरुरत मंद लोगों तब खाद्व समागरी, प्येजल एवं मास्क का निसुल्क बित्रव का कार्ज किया जा रहा है उसमें हमारे सभी सदस इस कार्ज की महधी भूमी का निभार जहां किसानों को नजर अंदाज किया जा रहा था इस बिकट परिषिती में किसान ही समाज के सामने आये हैं किसान ही है जो कि अपने उपजाय अनाज से लोगों को जिंदा रख रहे हैं इस बिकट परिषिती में सरकार को किसानों पर ध्यान देना शाहिए जब जब हमारे देश पर संकट के बादल चाहे हैं उससे उबरने है तो हमारे किसान भाईयों की भूमिका अती मोहत तो पूर्ण हो जाती है हमें गर्भ है अपने अनदाता किसान पर कि भरी बरसात में और कड़ी दो भरी में भी हमारे देश वासियों के लिए अनकाव पारजन करते हैं हमरे सरकार से भी आग रहा है कि जैसे संकट के घड़े में हमारे किसान भाई खड़ा रहते हैं वैसे ही जिस के किसानों को सुने और उन्हें पहली पंक्ती में खड़ा किया है